नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज का हमारा टॉपिक है आदर्श गैस का दाब। तो आइए अब हम आदर्श गैस के दाब को ज्ञात करते हैं। तो देखिए, आदर्श गैस के दाब को हम किस प्रकार से ज्ञात कर सकते हैं? तो अगर आदर्श गैस किसी पात्र में भरी हुई हो, यानी मान लेते हैं कोई बर्तन हो और उसमें आदर्श गैस भरी हुई हो, तो कितना दाब क्रिएट करेगी, कितना प्रेशर उत्पन्न करेगी, इसी को हम ज्ञात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एक पात्र लेंगे कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पर आप एक घनाकार पात्र देख रहे हैं और इस घनाकार पात्र में हम आदर्श गैस भर देंगे। तो यहाँ पर कितना प्रेशर उत्पन्न होगा इसी को हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर ये पात्र घनाकार पात्र है। अब ये पात्र तीन अक्ष पर स्थित होता है, यानी घन क्या होता है, तीन अक्ष पर स्थित होता है। तो यहाँ पर इस अक्ष को हम एक्स अक्ष मान लेंगे, इसे हम वाई अक्ष मान लेंगे और इसे हम जेड अक्ष मान लेंगे, यानी जेड एक्सिस मान लेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप एक घन देख रहे हैं। तो घन की क्या विशेषता होती है, इसमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब समान होती है। तो यहाँ पर हम इसकी लंबाई चौड़ाई को कुछ मान लेते हैं। तो मान लेते हैं इसकी जो लंबाई हो गई वह एल हो गई। ठीक इसी प्रकार से इसकी जो ऊंचाई होगी वह भी एल ही हो जाएगी। तो यहाँ पर इसकी ऊंचाई को हम एल मान लेते हैं और इसकी जो चौड़ाई होगी वह क्या होगी, तो इसकी चौड़ाई को भी हम एल ही मान लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने घन लिया है तो इसकी चौड़ाई भी एल ही हो जाएगी कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपने पात्र लिया है, इस पात्र में आपने आदर्श गैस को रख दिया है, यानी आदर्श गैस इस पात्र में भरी हुई है। तो आपको मालूम है कि अगर कोई गैस हो तो उसमें एन अणु होते हैं, यानी एन परमाणुओं से मिलकर के गैस बनी होती है। तो सबसे पहले हम एक परमाणु लेंगे और एक परमाणु को लेकर के यहाँ पर प्रेक्षण करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे कि क्या-क्या प्रभाव उत्पन्न होता है।
तो देखिए, अगर कोई गैस हो और किसी पात्र में रखी हुई हो तो वह रैंडम डायरेक्शन में जिगजैग मोशन करती है। जिगजैग मोशन करने का मतलब इधर उधर गति करना शुरू कर देती है, यानी अलग अलग दिशाओं में वह जाने के लिए स्वतंत्र होती है। एक्स एक्सिस में भी जाएगी, वाई एक्सिस में भी जाएगी और जेड अक्ष में भी जाएगी। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि जो गैस है वह एक्स एक्सिस में, एक्स डायरेक्शन में मूव करती है। तो जब गैस का अणु एक्स अक्ष की तरफ मूव करेगा तो क्या होगा, यहाँ पर वेलोसिटी उत्पन्न होगी, वेग उत्पन्न होगा। तो यहाँ पर वेग का मान क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर जो वेग का मान हो जाएगा वह हो जाएगा वी एक्स आई. ठीक इसी प्रकार से ये जो अणु आपने लिया है यह वाई अक्ष में भी जा सकता है, यानी वाई एक्सिस में भी जा सकता है। तो यहाँ पर जो ये गैस का अणु है वाई अक्ष में जाएगा तो उत्पन्न होने वाले वेग का मान क्या होगा, देखिए यहाँ पर उत्पन्न होने वाले वेग का मान हो जाएगा वी वाई जे. ठीक इसी प्रकार से अगर ये जो गैस का अणु है जेड अक्ष की तरफ मूव करेगा तो यहाँ पर उत्पन्न होने वाले वेग का मान क्या होगा, तो यहाँ पर जो उत्पन्न होने वाला वेग होगा वह क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर हो जाएगा वी जेड के। अब यहाँ पर आप इस चित्र में देखिए, इस चित्र में गैस का अणु तीन अलग अलग दिशाओं में मूव कर रहा है, तीन अलग अलग दिशाओं में जा रहा है। तो इसका परिमाण क्या होगा, यानी परिणामी वेग क्या होगा। तो यहाँ पर अगर हमें परिणामी वेग ज्ञात करना हो तो इसका मान क्या हो जाएगा, देखिए इसका मान हो जाएगा mod vector v is equal to, इसका हम वर्ग कर देंगे और अंडर रूट में करके योग कर देंगे। तो यहाँ से मॉड वेक्टर v की वैल्यू हो जाएगी v x square i plus v y square j plus v z square k. तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने इसका परिमाण ज्ञात कर लिया। अब यहाँ से अगर हमें वर्गमूल हटाना हो तो इधर हमें स्क्वायर लगाना पड़ेगा। तो यहाँ से वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी v square is equal to v x square plus v y square plus v z square. तो इस प्रकार से यहाँ पर परिणामी वेग निकल आएगा। और यहाँ पर जो आपको परिणामी वेग प्राप्त हुआ है इसे हम क्या कहेंगे, तो देखिए इसे हम कहेंगे तात्क्षणिक वेग, यानी इसे हम तात्क्षणिक वेग कहेंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर अगर पार्टिकल तीन अलग अलग डायरेक्शन में मूव कर रहा हो तो हम तात्क्षणिक वेग के मान को इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो पार्टिकल है यानी गैस का अणु है वह गति कर रहा है, गति कर रहा है तो यहाँ पे वेग उत्पन्न हो रहा है। तो यहाँ पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, तो देखिए मान लेते हैं जो गैस का अणु है यह इस सतह से ट्रेवल करना शुरू करेगा और इस सतह से ट्रेवल करेगा और ट्रेवल करता हुआ इस दूसरी सतह पर आकर के पहुँच जाएगा। तो यहाँ पर ये जो पहली सतह है इसे हम बी मान लेते हैं और ये जो दूसरी सतह है इसे हम ए मान लेते हैं, यानी ये पहली सतह हो गई और ये दूसरी सतह हो गई। यानी कहने का मतलब ये है कि गैस का अणु बी से ए तक पहुँचता है और ए पर जाकर के टकराता है और टकराने के बाद वापस आएगा। तो यहाँ पर क्या प्रभाव उत्पन्न होगा, तो देखिए यहाँ पर आपने एक कण लिया है और आपको मालूम है कि कण का कुछ ना कुछ द्रव्यमान होता है। तो यहाँ पर इस कण का द्रव्यमान हम m मान लेते हैं।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये कण मूव कर रहा है, यानी गति कर रहा है, तो इसका कुछ ना कुछ वेग होगा जिसे आपने यहाँ पे मान रखा है। तो यहाँ पर इसके वेग को हम v मान लेते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, अगर हम द्रव्यमान से इसके वेग में गुणा कर दें तो इसका मान किसके बराबर हो जाएगा, तो इसका मान संवेग के बराबर हो जाएगा, यानी मोमेंटम के बराबर हो जाएगा। यानी यहाँ पर इस कण के द्वारा संवेग उत्पन्न हो रहा है, तो संवेग का मान क्या हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा m इंटू we. अब आप यहाँ पे कल्पना कीजिए कि जब कण B से चला और A पर टकराया तो क्या होगा। तो जब कण B से चलेगा यानी ट्रेवल करना शुरू करेगा और A सतह पर आकर के टकरा जाएगा, तो यहाँ पर संवेग में कुछ ना कुछ परिवर्तन होगा। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि जब वह कण प्लस एक्स डायरेक्शन में जा रहा था तो उत्पन्न होने वाले संवेग का मान mv था, और यहाँ पर एक्स डायरेक्शन में टकराने के बाद जब वह वापस लौटा तो उत्पन्न होने वाला संवेग था माइनस एम वी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, संवेग परिवर्तित हो रहा है, क्योंकि जब टकराएगा तो संवेग में कुछ ना कुछ परिवर्तन होगा। तो यहाँ पर उत्पन्न होने वाला कुल संवेग क्या होगा, तो देखिए कुल संवेग का मान हो जाएगा अंतिम संवेग माइनस प्रारंभिक संवेग। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अंतिम संवेग का मान क्या होगा, तो अंतिम संवेग कब उत्पन्न हो रहा है, टकराने के बाद जो संवेग उत्पन्न हो रहा है वह अंतिम संवेग उत्पन्न हो रहा है, और टकराने के बाद उत्पन्न होने वाला संवेग माइनस एम वी है। और प्रारंभिक संवेग क्या है, तो टकराने से पहले उत्पन्न होने वाला संवेग प्रारंभिक संवेग है, जिसका मान है एम वी। तो यहाँ से उत्पन्न होने वाला कुल संवेग हो जाएगा P is equal to अंतिम संवेग का मान है माइनस एम वी, तो यहाँ पर हम माइनस एम वी लिखेंगे, और माइनस प्रारंभिक संवेग, इसका मान हम माइनस एम वी लिख देंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमें संवेग की वैल्यू मिल जाएगी। अब यहाँ पर P का मान क्या हो जाएगा, तो देखिए P का मान हो जाएगा minus two M into V. अब यहाँ पर देखिए, आपको मालूम है कि संवेग संरक्षित रहेगा, यानी कहने का मतलब यह है कि टकराने से पहले और टकराने के बाद दोनों अवस्थाओं में संवेग का मान संरक्षित रहेगा, जिसे आपने आदर्श गैस के नियम में पढ़ा है, यानी विस्तार पूर्वक अध्ययन किया है। तो यहाँ से P की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए P का मान हो जाएगा P is equal to two into M into V. यहाँ पे हमने माइनस चिन्ह क्यों हटा दिया, क्योंकि यहाँ पर जो संवेग की वैल्यू रहेगी वह संरक्षित रहेगी। तो उत्पन्न होने वाला जो कुल संवेग होगा उसे हम जोड़ देंगे और इसका मान हो जाएगा P is equal to two M into V. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो संवेग उत्पन्न हो रहा है वह x एक्सिस में उत्पन्न हो रहा है, क्योंकि कण B से A की तरफ जा रहा है तो x अक्ष की दिशा में जा रहा है। तो यहाँ पर v की जगह हम Vx लिख देंगे। तो यहाँ से P की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसका मान हो जाएगा P is equal to two M V X, क्योंकि यह x दिशा में कण जा रहा है तो यहाँ पर जो संवेग उत्पन्न हो जाएगा वह हो जाएगा P is equal to two M V X. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो अणु आपने लिया है यह इधर उधर गति कर रहा है, टकरा रहा है इधर उधर जाकर के, यानी इस दीवार से इस दीवार तक जाकर के टकरा रहा है। तो टकराने में कुछ ना कुछ समय लगेगा। तो अब हम समय के मान की गणना करेंगे।
तो यहाँ से समय का मान कैसे ज्ञात होगा? देखिए, समय के लिए फार्मूला होता है दूरी बटे चाल, यानी यहाँ पर समय का मान क्या हो जाएगा? इसके लिए जो फार्मूला हो जाएगा वह होगा दूरी बटे चाल। अब यहाँ पर दूरी की वैल्यू क्या होगी? तो देखिए, ये जो दूरी है यह क्या हो जाएगी? बी से ए तक गया तो एक बार टकराया, और यहाँ से ए से जब वापस लौटेगा तो बी पर जाकर के वह दोबारा टकराएगा, यानी दूसरी बार टकराएगा। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो हम दूरी लेंगे वह दुगनी दूरी लेंगे, यानी बी से ए तक एक बार लेंगे और इसके बाद ए से बी तक हम दूसरी बार लेंगे, यानी जो दूरी हो जाएगी, दूरी का मान हो जाएगा टू एल, और समय का मान क्या हो जाएगा? तो समय का मान टी हो जाएगा, जिसे हमें ज्ञात करना है, और चाल क्या हो जाएगा? तो चाल हो जाएगा we x, यानी एक्स डायरेक्शन के लिए हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो इसका मान we x हो जाएगा। तो यहाँ से समय का मान क्या हो जाएगा? देखिए, समय की वैल्यू हो जाएगी t is equal to two L upon V x, और ये किसकी वैल्यू है? ये हो गई दो संघट्ट में लगने वाला समय, यानी दो टक्करों में लगने वाला समय। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये जो पार्टिकल है यह दो टक्करों में कितना समय लगाता है, इसके हमने मान की गणना कर ली, यानी इसका मान क्या हो गया? इसका मान हो गया t is equal to two L upon V x. अब यहाँ पर अगर हमें आवृत्ति ज्ञात करनी हो तो इसका मान क्या हो जाएगा? देखिए, आवृत्ति का मान क्या होता है? यहाँ पर ये जो समय ज्ञात किया है, अगर हम एक बटे समय कर दें तो यही आवृत्ति का मान हो जाएगा, यानी एकांक समय में होने वाले टक्करों की संख्या। यानी कहने का मतलब यह है कि एक सेकंड में ये पार्टिकल कितना टक्कर करता है, कितनी बार टकराता है, इसी को हम आवृत्ति कहेंगे। तो यहाँ से आवृत्ति का मान क्या हो जाएगा? देखिए, आवृत्ति को हम n से व्यक्त करते हैं, तो यहाँ से n की वैल्यू क्या हो जाएगी? देखिए, n की वैल्यू हो जाएगी एक बटे टी, और t का मान क्या है? T का मान है two L upon V x. तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक बटे two L upon V x. अब यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर हम we x को अंश में लेकर के जाएँगे, तो यहाँ से n की वैल्यू चेंज हो जाएगी और n का मान हो जाएगा n is equal to V x upon two L. तो इस प्रकार से हम यहाँ पर आवृत्ति को भी ज्ञात कर सकते हैं, यानी अगर कोई पार्टिकल हो और थ्री डायमेंशनल पॉट में रखा हो, यानी त्रिविमीय बर्तन में रखा हो, त्रिविमीय पात्र में रखा हो, तो एक सेकंड में कितना टक्कर करता है, कितनी बार टकराता है, इसके मान को भी हम कैलकुलेट कर लेंगे। और इसका मान क्या होगा? इसका मान हो जाएगा n is equal to V x upon two L. अब यहाँ पर आप इस फिगर में देखिए, इस चित्र में देखिए, यहाँ पर जब ये पार्टिकल यहाँ से गति करना शुरू करेगा, यानी बी सतह से गति करना शुरू करेगा और ए सतह पर आकर के टकराएगा, यानी संघट्ट करेगा, तो यहाँ पर क्या होगा? तो ये कुछ ना कुछ बल आरोपित करेगा, यानी कुछ ना कुछ इसे धक्का देगा। कहने का मतलब ये है कुछ ना कुछ इस दीवार पर बल लगाएगा। तो अब हम लगने वाले बल के मान को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से बल का मान क्या होगा? देखिए, बल की वैल्यू होती है F बराबर m इंटू ए।
और यहाँ पर ए क्या है? तो देखिए ए है त्वरण, तो यहाँ से एफ की वैल्यू को हम चेंज कर देंगे और इसका मान क्या हो जाएगा, m into V upon T, यानी v अपॉन टी यानी वेग परिवर्तन की दर हो गया। तो यहाँ पर वेग किस दिशा में लग रहा है? तो देखिए ये जो पार्टिकल है यह इस दिशा से चल रहा है, यानी बी सतह से चल रहा है और ए सतह पर आकर के टकरा रहा है, यानी एक्स एक्सिस में एक्स डायरेक्शन में चल रहा है। तो यहाँ पर जो आपने वेग लिया है वह एक्स एक्सिस के लिए लेंगे, तो यहाँ पर हम v की जगह पर vx लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको एक टर्म लिखा हुआ मिल जाएगा m इंटू वी एक्स, और इसे हम क्या लिखेंगे, देखिए कहीं पर लिखा हो m इंटू वी, तो इसका मान क्या होता है, इसका मान होता है संवेग, यानी संवेग के बराबर होता है, यानी संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग होता है। और यहाँ पर m इंटू वी एक्स लिख रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, तो इसका मतलब यही हो गया कि जो संवेग उत्पन्न हो रहा है वह एक्स एक्सिस के लिए उत्पन्न हो रहा है, एक्स अक्ष के लिए उत्पन्न हो रहा है। तो एक्स एक्सिस के लिए उत्पन्न होने वाले संवेग को हम पी एक्स से व्यक्त कर देंगे। तो यहाँ से एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए यहाँ से एफ की वैल्यू हो जाएगी F is equal to P X upon T, यानी यहाँ पर ये जो समय लग रहा है और यहाँ पर जो संवेग उत्पन्न हो रहा है उसे हम लिख देंगे। अब यहाँ पे पी एक्स की वैल्यू क्या है, तो यहाँ से पी एक्स की वैल्यू लिख देंगे टू एम वी एक्स, तो यहाँ पर टू एम वी एक्स लिख देंगे। और टी का मान क्या है, तो टी का मान है two L upon V X, तो यहाँ पर हम लिखेंगे two L upon V X. अब यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है तो कुछ कैंसिल कर देंगे, तो यहाँ से ये दो, ये दो कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे जो वी एक्स लिखा हुआ है इसे हम अंश में लेकर के जाएँगे। तो जब वी एक्स अंश में चला जाएगा तो यहाँ पर एक वी एक्स ऑलरेडी पहले से मौजूद है, तो यहाँ से इसका गुणा हो जाएगा तो वी एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से एफ की वैल्यू हो जाएगी F is equal to M into V X square upon L. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो लगने वाला बल आपने कैलकुलेट किया है यानी ज्ञात किया है, या किसके लिए ज्ञात किया है, तो यह सिर्फ आपने एक अणु के लिए ज्ञात किया है, यानी एक परमाणु जो आपने लिया है या एक अणु लिया है, इसके लिए ही आपने लगने वाले बल के मान को कैलकुलेट किया है। तो यहाँ पे एक अणु के लिए लगने वाला बल हो जाएगा F is equal to M into V X square upon L. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपने इस पात्र में गैस भरा हुआ है, तो गैस में सिर्फ एक अणु थोड़ी ना होगा, बहुत सारे अणु होंगे। यानी कहने का मतलब ये होता है कि गैस में बहुत सारे अणु होते हैं, यानी एन अणु होते हैं। तो अगर हम एन अणुओं के द्वारा लगने वाले बल का मान ज्ञात करें तो इसका मान क्या होगा, तो यहाँ पर एन अणुओं के द्वारा उत्पन्न होने वाले वेग के मान की पहले हम गणना करेंगे, सभी वेग को हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर एन अणुओं के द्वारा लगने वाले बल का मान ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले एन अणुओं के द्वारा उत्पन्न होने वाले वेग का मान ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम मान लेते हैं कि कोई एक अणु है, यानी अगर एक अणु होगा और वह एक्स डायरेक्शन में मूव करेगा, गति करेगा, तो यहाँ पर उत्पन्न होने वाले वेग का मान क्या हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा वी एक्स वन स्क्वायर। इसी प्रकार से अगर दूसरा अणु होगा और वह एक्स डायरेक्शन में मूव करेगा, गति करेगा, तो उत्पन्न होने वाले वेग का मान क्या हो जाएगा? इसका मान हो जाएगा we x to square. इसी प्रकार से अगर हम तीसरा अणु ले लें तो उसके द्वारा उत्पन्न होने वाले वेग का मान हो जाएगा वी एक्स थ्री स्क्वायर. इसी प्रकार से अगर एन अणु होंगे तो इनके द्वारा उत्पन्न होने वाले वेग का मान क्या हो जाएगा? इसका मान हो जाएगा वी एक्स एन स्क्वायर. तो इस प्रकार से अगर एन अणु होंगे तो यहाँ पर अलग अलग वेग उत्पन्न होगा। अब इन सभी के मानों को हम जोड़ देंगे। तो यहाँ से इन सभी के मानों को हम कैसे जोड़ेंगे? यहाँ पर हम इसका समेशन कर देंगे, यानी सम कर देंगे। तो यहाँ से एफ की वैल्यू हो जाएगी F is equal to M upon L, और यहाँ पर हम करेंगे summation of V X square, यानी इन सभी मानों को हम जोड़ देंगे, सम कर देंगे, तो यहाँ पर हमें मान प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे वी एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी? देखिए यहाँ पर एफ की वैल्यू हो जाएगी F is equal to M upon L, और यहाँ पर हम समेशन किसका किए हैं? वी एक्स स्क्वायर का किए हैं। तो यहाँ पर वी एक्स स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी V x one square plus V x two square plus V x three square plus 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 करके हम जोड़ेंगे वी एक्स एन स्क्वायर तक की वैल्यू को, तो यहाँ पर हमें वी एक्स स्क्वायर की वैल्यू मिल जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक्स एक्सिस के लिए यानी एक्स अक्ष के लिए वेग के इतने सारे मान प्राप्त हो रहे हैं, यानी इतनी वैल्यूज मिल रही हैं। तो यहाँ पर हम इनका एवरेज निकालेंगे, यानी औसत निकालेंगे। देखिए मान लेते हैं कि हमारे पास चार लोग हैं और उन्हें हमें कुछ देना है या वो कुछ हमें दे रहे हैं, तो यहाँ पर हमें कैसे पता चलेगा कि कितने लोगों ने कैसे कैसे दिया? यहाँ पर हम इनका एवरेज निकाल लेंगे, यानी औसत निकाल लेंगे। तो औसत निकालने से ज्ञात हो जाएगा कि प्रत्येक आदमी ने हमें इतना दिया, यानी लगभग इतना दिया। तो यहाँ पर हम इनका औसत निकाल लेंगे और यहाँ पर क्या है, वर्ग दिया है, तो यहाँ पे वर्ग का औसत निकाल लेंगे, यानी वेग के वर्ग का औसत निकालेंगे। तो यहाँ से एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी? देखिए यहाँ से एफ की वैल्यू हो जाएगी F is equal to M upon L, और यहाँ पर एन पार्टिकल है तो एन पार्टिकल लिख देंगे, और यहाँ पर जो वेग का वर्ग का औसत हो जाएगा वह हो जाएगा वी एक्स स्क्वायर का बार, यानी वी एक्स स्क्वायर का बार क्या हो जाएगा, इतने सारे जो वेग के मान दिए हैं इनका हमने औसत निकाला है, एवरेज निकाला है, तो यहाँ पर वी एक्स स्क्वायर का हमने बार लिख दिया है और ये एन अणुओं के लिए लगा हुआ है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन अणुओं के लिए एक्स डायरेक्शन में जो लगने वाला बल हो जाएगा वह हो जाएगा F is equal to M upon L N into V X bar का होल स्क्वायर। तो अब हम ये ज्ञात करेंगे कि एक्स डायरेक्शन में यानी एक्स एक्सिस की दिशा में कितना प्रेशर आरोपित हो रहा है, यानी कितना दाब उत्पन्न हो रहा है, उसकी वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे। तो अब हम पी एक्स की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो पी एक्स की वैल्यू क्या हो होती है, देखिए दाब का फार्मूला होता है दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल, यानी एकांक क्षेत्रफल में कितना हम बल आरोपित करते हैं वही होता है प्रेशर का मान, यानी दाब का मान। तो यहाँ पर पी एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो देखिए पी एक्स की वैल्यू हो जाएगी एफ एक्स अपॉन ए, तो अब हम एक्स अक्ष की दिशा में लगने वाले दाब के मान को कैलकुलेट करेंगे, ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर एफ़ एक्स दिया हुआ है और एफ़ एक्स क्या है? तो देखिए एफ़ एक्स है एक्स डायरेक्शन में लगने वाला बल और यहाँ पर ए दिया हुआ है। तो ए क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा एरिया यानी क्षेत्रफल। तो हम मान लेंगे कि एक्स डायरेक्शन में जो पार्टिकल जा रहे हैं वह ए क्षेत्रफल में जा रहे हैं, यानी ए एरिया में जा रहे हैं। तो यहाँ से हम एफ़ एक्स की वैल्यू को पुट कर देंगे। तो देखिए एफ़ एक्स का मान है एम अपॉन एल और यहाँ पर लिखा हुआ है n into V x square का बार और यहाँ पर अपॉन में लिखा हुआ है, यानी हर में लिखा हुआ है ए, यानी कहने का मतलब यह है कि ये क्षेत्रफल हो गया। तो यहाँ पर हम एल को इस ए के पास लेकर के आएँगे, यानी हर में लेकर के आएँगे। तो यहाँ से पी एक्स की वैल्यू हो जाएगी P x is equal to m into n into V x square का बार अपॉन ए इंटू एल। अब यहाँ पर ए क्या है? तो देखिए ए है क्षेत्रफल और एल क्या है? तो एल है लंबाई, यानी ये जो भुजाएँ हैं इनकी लंबाई को अपने एल माना है, तो ए हो गया लंबाई। अब यहाँ पर क्षेत्रफल का अगर आप लंबाई से गुणा कर दीजिए तो इसका मान क्या होता है? इसका मान आयतन के बराबर होता है, यानी वॉल्यूम का मान हो जाता है, और आयतन को हम कैपिटल वी से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर हम ए इंटू एल को हटा करके कैपिटल वी लिख देंगे। तो यहाँ से पी एक्स की वैल्यू हो जाएगी P x is equal to m into n into V x square का बार अपॉन ए इंटू एल के स्थान पर हम वी लिख देंगे, यानी वॉल्यूम को लिख देंगे। तो यहाँ से पी एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। पी एक्स क्या है? एक्स एक्सिस की तरफ लगने वाला दाब, यानी आरोपित किया जाने वाला दाब, यही है पी एक्स का मान। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो हमने एक्स एक्सिस के लिए लगने वाले दाब का मान कैलकुलेट किया है। अब यही दाब अगर वाई एक्सिस की तरफ ऑपरेट हो रहा हो, यानी लग रहा हो, तो इसका मान क्या होगा? तो अब हम वाई एक्सिस के लिए और जेड एक्सिस के लिए, यानी जेड अक्ष के लिए, दोनों अक्ष के लिए लगने वाले दाब के मान को ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम पी वाई की वैल्यू को ज्ञात करेंगे, यानी पी वाई क्या हो जाएगा, यानी जो कण होंगे वह वाई अक्ष की तरफ भी जाएँगे, तो यहाँ भी जाकर के प्रेशर को क्रिएट करेंगे। तो हम पी वाई की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से पी वाई का मान क्या आएगा? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है m n into V x का वी एक्स स्क्वायर का बार अपॉन वी. तो यहाँ से जो चेंज होगा वह यही चेंज होगा, हम वी एक्स के स्थान पर वी वाई लिख देंगे, तो यहाँ से हमें पी वाई का मान निकल आएगा। तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी एम इंटू एन और यहाँ पर लिखेंगे वी वाई स्क्वायर का बार अपॉन वी, तो यहाँ से पी वाई की वैल्यू मिल जाएगी। अब हम पी जेड की वैल्यू को ज्ञात करेंगे, तो पी जेड का मान क्या हो जाएगा, यहाँ पर वी वाई की जगह पर हम वी जेड लिख देंगे, तो यहाँ से हमें पी जेड की वैल्यू मिल जाएगी और इसका मान हो जाएगा m into n into V Z square का बार अपॉन वी. तो इस तरीके से यहाँ पर हमने एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन और जेड डायरेक्शन के लिए आरोपित होने वाले दाब के मान को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो गैस है यह पूरे पात्र में भरा हुआ है, तो पूरे पात्र में आरोपित होने वाला कुल दाब क्या होगा?
तो अगर हमें कुल प्रेशर यानी कुल दाब का मान ज्ञात करना हो तो हम क्या करेंगे, हम ये जो सारे मान प्राप्त हुए हैं इन्हें हम जोड़ देंगे, तो यहाँ से हमें कुल दाब का मान ज्ञात हो जाएगा। तो P का मान क्या हो जाएगा, देखिए P का मान हो जाएगा Px plus Py plus Pz। तो इस प्रकार से हम P की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम एक एक करके मान को पुट करेंगे। तो Px का मान क्या है, देखिए Px का मान है m into n into V x square का bar upon capital V plus, अब यहाँ पर Py की वैल्यू क्या है, तो इसकी वैल्यू है m into n into V y square का bar upon capital V plus P Z की वैल्यू क्या है, तो इसका मान है m into n into V Z square का बार अपॉन कैपिटल V। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो पार्टिकल स्थित है अगर सभी दिशाओं में समान वेग से गति कर रहा हो, यानी कहने का मतलब ये है कि we x square बार बराबर वी वाई स्क्वायर बार बराबर वी जेड स्क्वायर बार, इन तीनों का मान समान हो, तो इनका मान हम एक ही मान से लिख देंगे और इसका मान क्या हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा वी स्क्वायर का बार। तो यहाँ से इनकी वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो यहाँ से P का मान क्या होगा, तो यहाँ से अगर हमें माध्य वेग का मान ज्ञात करना हो तो इसका मान क्या हो जाएगा, माध्य का मान होता है एवरेज। तो यहाँ से हम इन तीनों को जोड़ देंगे और तीन से हम भाग दे देंगे। यानी कहने का मतलब यह है कि v square x, v x square का बार प्लस वी वाई स्क्वायर का बार प्लस वी जेड स्क्वायर का बार, इन तीनों को हम जोड़ देंगे और तीन से भाग दे देंगे तो इनका हमें माध्य वेग का मान मिल जाएगा, यानी एवरेज मिल जाएगा। और इन तीनों की वैल्यू समान है, यानी वी स्क्वायर का बार यहाँ पे समान है, तो यहाँ पे इनका मान क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो एवरेज हो जाएगा इसकी वैल्यू हो जाएगी वी स्क्वायर का बार बटे तीन, क्योंकि यहाँ पर इसकी जगह भी हम वी स्क्वायर लिख देंगे, यहाँ भी हम वी स्क्वायर लिख देंगे, यहाँ भी वी स्क्वायर लिख देंगे, तो इस प्रकार से यहाँ पर हमें तीनों मान समान प्राप्त हो जाएगा। तो वी स्क्वायर का बार बटे तीन प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ से P की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए यहाँ से P का मान हो जाएगा P is equal to, अब आप यहाँ पर इस समीकरण में देखिए, यहाँ पर आपको कुछ कॉमन होता हुआ नजर आएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एम एन अपॉन वी और ये मान तीनों पदों में लिखा हुआ है, तो इसे हम कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी एम एन अपॉन वी और यहाँ पर कोष्ठक के अंदर क्या हो जाएगा, तो देखिए कोष्ठक के अंदर हो जाएगा वी एक्स स्क्वायर का बार प्लस वी वाई स्क्वायर का बार प्लस वी जेड स्क्वायर का बार, और इसका मान क्या हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा वी स्क्वायर का बार बटे तीन। तो यहाँ से P की वैल्यू हो जाएगी P is equal to M N upon V, और यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखेंगे वी स्क्वायर का बार बटे तीन। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि अगर किसी त्रिविमीय संरचना के पात्र में कोई आइडियल गैस रखा हो, आदर्श गैस रखा हो, तो आदर्श गैस के द्वारा जो आरोपित किया जाने वाला दाब होगा उसका मान हो जाएगा P is equal to M N upon V into V square bar upon three, जहाँ M क्या है, M है एक अणु का द्रव्यमान।
एन है अणुओं की संख्या, वी क्या है? वी है वॉल्यूम, यानी जो पात्र है इसका आयतन कितना होगा। और यहाँ पर वी स्क्वायर का बार क्या है? तो देखिए, हर एक कण का आप वेलोसिटी निकालिए, उसका वेग निकालिए, उसका आप स्क्वायर करिए, यानी उसका वर्ग करिए और इसके बाद फिर उसका एवरेज निकाल दीजिए। तो यही वैल्यू होता है वी स्क्वायर के बार का मान। तो इस प्रकार से इस वीडियो में हमने आदर्श गैस का दाब जान लिया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा।